हम लाख छुपाए प्यार मगर दुनिया को पता चल जाएगा। हम लाख छुपाए प्यार मगर, हम लाख छुपाए प्यार मगर दुनिया को पता चल जाएगा। लेकिन छुप छुप के मिलने से, लेकिन छुप छुप के मिलने से मिलने का मज़ा तो आएगा, मिलने का मज़ा तो आएगा। हम लाख छुपाए प्यार मगर, ये मस्त हवा महकी ये फिजा, आँखों में नशा सा जाता है। एक रंग खुशी का आता है, एक रंग खुशी का जाता है। ये मीठा मीठा दर्द मुझे, ये मीठा मीठा दर्द मुझे दिन रात यूँ ही तर पाएगा। लेकिन छुप छुप के मिलने से, लेकिन छुप छुप के मिलने से मिलने का मज़ा तो आएगा। लेकिन छुप छुप के मिलने से मिलने का मज़ा तो आएगा।
मधु मेरी भी favourite.
Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP। तो आइए आज आपके लिए लेकर आया हूं CTET में पूछे जाने वाले हिंदी सेक्शन का एक पार्ट जिसका नाम है आकलन और मूल्यांकन। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे मूल्यांकन के बारे में, यही ना। अच्छा, आपके मन में एक क्वेश्चन आना शुरू हो गया होगा कि आखिर ये चैप्टर हम सीडीपी में भी पढ़ते हैं, यही चैप्टर फिर गणित में भी पढ़ते हैं, फिर हिंदी में भी पढ़ रहे हैं, पर्यावरण में पढ़ रहे हैं, तो जो भी होगा साइकोलॉजी का चैप्टर वो सब में आपको पंद्रह पंद्रह नंबर तो पूछे ही जाते हैं, तो आपको पढ़ना पड़ता है। अब क्या है आकलन, क्या होता है मूल्यांकन, क्या होता है? जनरली जब भी आप बच्चे को हिंदी भाषा सिखा रहे होते हैं या आप बच्चे को शिक्षण करा रहे हैं उसकी भाषा, तो क्या होगा, आप ऐसा तो नहीं कि एक बार पढ़ाते चले गए चले गए चले गए चले गए, लास्ट में एक बार कहिएगा कि बच्चा सीखा या नहीं सीखा। तो उसी के लिए हम लोग क्या करते हैं, जब पढ़ाते रहते हैं तो उसी दौरान हम लोग उससे यह भी जानने का प्रयास करते हैं कि बच्चे में कहीं कुछ कठिनाई, कुछ परेशानी, समझ में कहीं पर दिक्कतें तो नहीं आ रही। तो जो बीच बीच में उसी दौरान जो करते रहते हैं वो सारा आकलन होता है।
और जब आप पढ़ाते हैं, शिक्षण कराते हैं हिंदी का, तो आप कुछ ना कुछ गोल तो सेट किए होंगे, उसका मोटो होगा, उसका एम होगा, उसका ऑब्जेक्टिव होगा कुछ, यानी कुछ तो लक्ष्य बनाए होंगे कि बच्चे को क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, कहाँ ले जाना है। तो जो आप एक लक्ष्य निर्धारित करते हैं, जो आप एक कह सकते हैं कि पढ़ाने के लिए जो एक लिमिट सेट करते हैं, उसमें कितना उसने अचीवमेंट किया, कितना उसने उपलब्धियां ली, कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं। और उसमें जो कमी या कठिनाइयां या दिक्कतें रह जाती उसके लिए फिर हम दो चीज करते हैं, एक निदान करते हैं और दूसरा उपचार करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, निदान, कारण का पता लगाते हैं और उसके बाद फिर क्या कर लेते हैं, उपचार। तो उस कारण को पता लगाने के लिए आप क्या करते हैं, आकलन या मूल्यांकन करते हैं। बस अंतर है कि आकलन किसी भी कार्य के दौरान कराया जाता है और मूल्यांकन उसके पाठ के अंत में, उस सेशन के अंत में या जब समाप्त हो जाती है तब कराते हैं। मान लीजिए कि एक बच्चा चिड़ियाघर पटना पहुंचा और बच्चा जब चिड़िया के सामने, पशु के सामने या विभिन्न प्रकार के जीव जंतु के सामने गया तो उसी समय अपने शिक्षकों से वह पूछ रहा है कि क्या यह बाघ है, क्या यह टाइगर है? तो उसके शिक्षक ने समझाया कि हाँ, ये इस प्रकार के टाइगर होते, ऐसे होते हैं, वैसे होते हैं। तो यह जो चल रहा है प्रक्रिया, वह क्या कहलाएगा, आकलन। अब सोचिए, बच्चा चिड़ियाघर से घूम लिया और घूम कर कहाँ गया, अपने घर पे आ गया। अब घर पर आने के बाद उसके पिता ने पूछना शुरू किया कि बच्चे जब तुम गए बेटा तो वहाँ क्या क्या देखा? तो वो बताता है कि मैंने सबसे पहले प्रवेश किया तो पहले देखा कि बहुत भीड़ लगा हुआ है, तो मैंने सोचा कि कौन चीज़ का भीड़ है। तो फिर वहाँ पे मैंने देखा कि अच्छा यहाँ पे टिकट लेनी पड़ती है, उसके बाद चिड़ियाघर है, ऐसे ऐसे है। तो आप वहाँ से प्रवेश किए, प्रवेश जब किए तो वहाँ पे देखे कि पूरा जंगल है, जगह जगह पे छोटे छोटे बनाए गए हैं, माँ जो कहिए रहने के लिए पशु पक्षी को, और उसमें सबका नाम लिखा हुआ है। इस तरीके से आप बढ़ते चले गए, बढ़ते चले गए, तो लास्ट में फिर देखा कि अच्छा बीच में जल का भी व्यवस्था है, फुहारा भी चलता है। तो ये सारा जब चीज़ आपने अपने पिता को बताया आने के बाद, तो वही उसका क्या कहलाएगा, मूल्यांकन हुआ, यानी सत्र के लौट कर आया है। लेकिन क्या मैंने जो बताया, हम इसको तो दूसरे तरीका से बता दिया, लेकिन आप यह कह सकते हैं जब किसी चीज के दौरान किया जाए तो आकलन है, और समाप्त हो जाने के बाद अगर आप कर रहे हैं तो वो क्या कहलाता है, मूल्यांकन। अब आकलन और मूल्यांकन तो तीन चार तरीके का होता है। एक तो होता है, आप जानते होंगे नहीं, अधिगम का आकलन होता है, अधिगम के लिए आकलन होता है, अधिगम के रूप में आकलन होता है। तो ये सारा होता है, लेकिन वहां पे हम अभी नहीं ले, अभी आपको ले चलेंगे। अभी सबसे पहले हम लोग चलते हैं मूल्यांकन के बारे में जानकारी लेते हैं। अब क्या है तो मूल्यांकन होता क्या, आपने जाना कि मूल्यांकन जनरली क्या है। तो मूल्यांकन जो आपने एक लक्ष्य सेट किया था, एक सीमा निर्धारित किया था, उसको बच्चे ने कितना प्राप्त किया, क्या नहीं प्राप्त किया, उसको जानने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं। मूल्यांकन कैसी प्रक्रिया है? एक सतत चलने वाली प्रक्रिया। सतत माने क्या? लगातार चलती है, रुक रुक कर चलने वाली, लगातार चलने वाली प्रक्रिया होती है। अब मूल्यांकन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो मूल्यांकन का शाब्दिक अर्थ होता है मूल्य निर्धारण करना। मूल्य का मतलब क्या होता है? उसका वैल्यू। अब मूल्यांकन जो होता है संख्यात्मक एवं गुणात्मक दोनों होता है। अब सवाल उठता है कि संख्यात्मक क्या होता है, गुणात्मक क्या होता है। तो संख्यात्मक का मतलब होता है जिसे संख्या के रूप में, जिसे नंबर के रूप में व्यक्त किया जा सके। यानी आप जानते हैं कि मूल्यांकन में बच्चों का आप ग्रेड देते हैं, आप उसको अंक देते हैं, तो मूल्यांकन उस क्या होता है, संख्यात्मक। और गुणात्मक माने क्या होता है? गुणात्मक का अर्थ होता है कि उसके व्यवहार को, उसके जो परिवर्तन हुआ उसके बारे में जानते हैं, तो वो उसका क्या कहलाता है, गुणात्मक कहलाता है। अब मूल्यांकन का संबंध व्यक्ति के पूरे व्यक्तित्व से होता है, किसी एक क्षेत्र से नहीं होता, उसके व्यक्तित्व के हर क्षेत्र से होता है। अब उसका क्षेत्र बहुत सारे हो सकता है, संज्ञानात्मक हो सकता है, उसका शारीरिक हो सकता है, उसका संवेगात्मक हो सकता है, सामाजिक हो सकता है, चारित्रिक हो सकता है, भाषाई विकास हो सकता है, नैतिक विकास हो सकता है। तो पूरे व्यक्तित्व का संबंध होता है किससे? मूल्यांकन। मूल्यांकन एक व्यापक टर्म होता है, कोई छोटा मोटा टर्म नहीं होता, व्यापक टर्म है। इसे आप आसान मत समझिएगा। यह जो मूल्यांकन होता है वह आपके पूरे व्यक्तित्व का मापन करता है। अब भाषा शिक्षण में चलिए हम तो ये समझ गए कि हाँ ठीक है, गणित में आपने मूल्यांकन किया तो पता चला कि अच्छा ये दिक्कतें होती, लेकिन भाषा शिक्षण में मूल्यांकन का क्या उद्देश्य है? अब भाषा के रूप में हिंदी जब पढ़ा रहे होते हैं, भाषा या अंग्रेजी या कोई भी भाषा हो, तो उसमें मूल्यांकन का क्या उद्देश्य है? आप क्यों करते हैं भाषा में मूल्यांकन? तो विद्यार्थी के भाषाई कौशलों की प्रगति का आकलन करने के लिए। अब आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि भाषाई कौशल, तो भाषाई कौशल जो होते हैं कितने होते हैं? तो भाषाई कौशल जो होते हैं आपके, जो भाषाई कौशल होते हैं वह कितने होते हैं? तो भाषाई कौशल बच्चे में होते हैं जनरली कितने? चार होते हैं। नहीं, जिसको आप हिंदी में क्या कहते हैं, कोड बनाए थे, सुबो पली होता है। सु से होता है क्या? सुनना होता है। वो से होता है बोलना, और प से क्या होता है? पढ़ना होता है, और ली से होता है आपका लिखना। इसी को ना आप इंग्लिश में एल एस आर डब्ल्यू कहते हैं। नहीं, लिसनिंग, बच्चा सबसे पहले क्या करता है? लिसनिंग करता है, उसके बाद क्या करता है? स्पीकिंग करता है, बोलता है।
और उसके बाद क्या करता है बच्चा, तो पढ़ता है, और सबसे लास्ट में बच्चा राइटिंग करता है, जो कि सबसे जटिल अवस्था चीज भी कहलाती है। नहीं, यही सबसे जटिल प्रक्रिया होती है लिखना। अब यहां समझे, चार कौशल है। बच्चे का जन्म हुआ तो सबसे पहले क्या करेगा, सुनना प्रारंभ करेगा। बच्चा पहले ध्यान से सुनता है, नहीं, उसके बाद क्या करता है बच्चा जो होता है वह जैसा वह सुना है, अनुकरण किया है, उसी तरीके का अपने अंदर से वो निकालना चाहता है, बोलना चाहता है, बोल भी लेता है। उसके बाद बच्चा क्या करता है, आप देखिए, आप पिक्चर दिखाइएगा, नीचे लिखा रहता है क से कबूतर, पिक्चर बना रहता है, तो बच्चा भी क्या करता है, वह अब पढ़ने लगता है। अब देखिए, बिना लिखे हुए पढ़ रहा है ना बच्चा, सुना, बोला, अब क्या कर रहा है, पढ़ा। अभी लिखना नहीं सीखा है बच्चा, लेकिन पिक्चर देख के वह बता रहा है नहीं कि क है तो ख है। और लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, बच्चे लिखना सीख जाते हैं। सबसे जटिल प्रक्रिया होती है, तो बच्चे को इसी क्रम में पढ़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि बच्चा जन्म लिया और दो साल का हुआ स्लेट पकड़ा दिया, उसको कॉपी पकड़ा दिए, ऐसा मत कीजिएगा। पहले बच्चा को सुनने का प्रैक्टिस, उसे उसके सामने विभिन्न प्रकार के आवाज, यानी सारे लोग इकट्ठे होकर उसको बुलवाने का प्रयास करें। जितना ज्यादा बच्चा सुनेगा, आप खूब बोलिएगा, खूब बोलेगा, तो बच्चा भी क्या करेगा, खूब सुनेगा। और जितना ज्यादा सुनेगा उतना ज्यादा क्या करेगा, बोलने का प्रयास करेगा। और जितना ज्यादा बोलेगा उतना ही उसका पढ़ने का क्षमता भी क्या होगा, बढ़ते जाएगा। लास्ट में आप लिखना सिखाइए, यानी बच्चे के जन्म के दो साल के बाद सबसे पहले उसे किसका प्रैक्टिस कराना है, सुनना। आप जाते होंगे बालवाड़ी में, आंगनबाड़ी में, तो वहां पे क्या होते हैं, बच्चों को देखिएगा, बच्चे को जो मैम होती है वो वहां पे क्या करती है, सबसे पहले कहानी सुनाती है, उसको विभिन्न प्रकार के क्रियाकलाप कराती है, नहीं कविता सुनाती है, गीत सुनाती है, कभी-कभी मैडम नाचती भी है, नहीं तो ये सारा क्रियाकलाप कराती है बच्चे को। वह किस लिए कराती है, ताकि बच्चा ज्यादा सुनेगा तो फिर क्या करेगा, वह भी वैसा ही। अब देखिएगा, जैसा बच्चा सुन के आया होगा ना मैडम को, वो ऐसे हुआ क्या करेगा, घर पे आके बोलना शुरू करेगा। आप देखिएगा बच्चा बोलेगा मछली जल की रानी है, नहीं जीवन उसका पानी है। तो इस तरीके से वह बोलते रहता है। जितना वह क्या करता है, जितना सुन के आता है वह खूब बोलेगा घर पे, मजा आता है उसको। और लास्ट में वो क्या करेगा, पढ़ना शुरू करेगा। देखेगा मम्मी देखो कबूतर, क से कबूतर, ख से खरगोश। उसके बाद लास्ट में तब आप उसको पेंसिल पकड़ाकर, और या स्लेट है तो स्लेट पर उसको लिखाना प्रारंभ करेंगे, नहीं तो ये है। अब ये जो भाषाई कौशल की प्रगति का आकलन करना है, तो भाषाई कौशल में दो चीज करते हैं हम लोग। एक कहते हैं ग्रहणात्मक, ग्रहणात्मक माने बच्चे ग्रहण कर रहे हैं, तो ग्रहण कैसे करेंगे, सुनकर चाहे पढ़कर।
यानी लिसनिंग से या रीडिंग से। तो ये जो होता है ग्रहणात्मक होता है, रिसेप्टिव होता है। लेकिन जब बच्चा बोलेगा या लिखेगा तो ये अभिव्यक्तात्मक होता है, अभिव्यक्त कर रहा होता है। तो अभिव्यक्तात्मक प्रोडक्टिव जो स्किल्स होते हैं लैंग्वेज का, वो होता है बोलना और लिखना, और ग्रहणात्मक रिसेप्टिव स्किल्स जो होते हैं वो होता है सुनना और पढ़ना। तो विद्यार्थी के भाषाई कौशलों की प्रगति का अब हम कैसे जानेंगे बच्चे ने कितना सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना सीखा, तो हम किसके माध्यम से जानेंगे? मूल्यांकन के माध्यम से जानेंगे। अब विद्यार्थियों का सतत मूल्यांकन करके, सतत मूल्यांकन, ऐसा नहीं है कि आप क्या कीजिए, एक बार आपने एक के बारहवीं बारहवीं पक सॉरी ये जो होता है एक बार वार्षिक परीक्षा में जाकर और आपने टेस्ट लिया, आप बीच में कुछ किया ही नहीं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। वो मूल्यांकन होगा, पाठ जब समाप्त होती है, जब आपका क्रियाकलाप समाप्त होता है, तो उसके बाद हमेशा बच्चे से मूल्यांकन करना चाहिए, उसको जानने का प्रयास करना चाहिए। नहीं, सतत मूल्यांकन लगातार होना चाहिए और भाषा शिक्षण में आने वाली कठिनाइयों को दूर करना। और जब आपको निदान पता चल गया है, कमी पता चल गया है, तो फिर आप उसका क्या करेंगे, उपचार करेंगे, उसकी कठिनाई को दूर भी करेंगे। तो इतना अगर आप करते हैं तभी ना बेहतर शिक्षक कराइएगा। आपको इतना सरकार जो करवा रही है ट्रेनिंग, टेट एग्जाम दिलवा रही है, क्यों दिलवाती है? ताकि आप एक अच्छे शिक्षक के रूप में निखर सकते। ऐसा नहीं कि आप यहाँ से सब पढ़ के गए, आप बच्चे के सामने एकदम निकालो रे किताब, आप पढ़ना शुरू कर दिए। बच्चा आलू समझा कि भात समझा कोई पते नहीं है, आलू को भात कर रहा है, भात को आलू कर रहा है, आप मुस्कुरा रहे हैं। तो वहां पे जाके सबसे पहले ये क्रम लगाइएगा, सबसे पहले बच्चे को एक माहौल बनाइए। नहीं देखते हो एक क्रिकेटर को जब खेलने जाता है तो थोड़ा सा व्यायाम करता है, हिलता डोलता है। एथलेटिक्स को देखते होंगे सबसे पहले जाने से मैदान में पहले कूदता है, नहीं देह को फ्रेश लाता। आप भी जब एग्जाम में जाते हैं तो एक लंबा सांस लेते हैं, थोड़ा मन को शांति देते हैं, तब ना शुरू करते हैं कि डायरेक्ट जाके बनाना शुरू कर देते हैं। तो उसी प्रकार से बच्चे को पहले हालचाल पूछ लीजिएगा कि बच्चे कैसे हो, मौसम कैसा है, घर के लोग कैसे हैं, सुने हैं ऐसी बात है, ये सब बात कहिएगा तो बच्चा रम जाएगा, फ्रेंडशिप हो जाएगा, फ्रेंडली बिहेव करेगा और तब बच्चा पढ़ने में मन कर लगेगा उसको। तो यहाँ विद्यार्थियों की रचनात्मकता पर भी ध्यान देना है। केवल आप किताबी कीड़ा मत बनाना है बच्चे को, क्या करना है, रचनात्मक एवं सृजनात्मक का विकास करना। ये कहाँ से होगा? ये सब मूल्यांकन से होगा। बच्चे को इस तरीके का क्वेश्चन पूछिए कि बच्चा क्या करे, ज्यादा से ज्यादा अंदर से आवाज को निकाल सके, उत्सुकता बढ़े, उत्साही बने। तो विद्यार्थियों की रचनात्मक एवं सृजनात्मक का विकास करने के लिए भी हम लोग मूल्यांकन की प्रक्रिया करते हैं। रचनात्मक समझते हैं ना, रचनात्मक का मतलब होता है जिसमें कुछ क्रिएटिविटी, नए तरह का गुण लाए, नई सोच के साथ रहे। ऐसा ना कि मरा लेखा आता है, मरा लेखा सो जाता है, मरा लेखा चला जाता है। एकदम रचनात्मक बनाइए, शरीर के अंदर उत्साह होना चाहिए, शरीर के अंदर एनर्जी होनी चाहिए, बच्चा को देखकर लगे कि हाँ ये सीखने के लिए जिज्ञासु है। ये भाषा शिक्षण में ये महत्वपूर्ण रखता है आपको। नहीं, अब शिक्षक शिक्षण पद्धति और पाठ्य वस्तु की जांच करने में सहायक है। अब मूल्यांकन तीनों चीज पर चलता है, शिक्षक का भी, शिक्षण पद्धति का भी और पाठ्य वस्तु का। ऐसा नहीं है कि मूल्यांकन केवल बच्चे का ही होता है, उसके शिक्षक का भी मूल्यांकन चलते रहता है कि मूल्यांकन यानी शिक्षक ने जो गोल सेट किया, क्या उसने बच्चे में उपलब्धि हुई या नहीं, या शिक्षक में कमी है या बच्चे में कमी है, क्या है, या अब उसमें पाठ्य वस्तु की भी मूल्यांकन चलते रहता है। यानी जो मूल्यांकन होता है कोई छोटा टर्म नहीं है, व्यापक टर्म है, हर चीज इसमें शामिल हो जाता है। नहीं तो शिक्षक शिक्षण पद्धति पाठ्य वस्तु की जांच करने में भी सहायक होता है। अब आइए देखते हैं मूल्यांकन का भाषा शिक्षण में महत्व। जब भाषा का आप शिक्षण दे रहे हैं तो मूल्यांकन का क्या महत्व है। देखिए, मूल्यांकन एक निर्णयात्मक प्रक्रिया है। इसके अंतर्गत विषय वस्तु की उपयोगिता का निर्णय किया जाता है। आप जो पढ़ा रहे हैं, जो विषय वस्तु आप पढ़ा रहे हैं, जो आप शिक्षण करा रहे हैं, उसकी क्या उपयोगिता है, उसके आने वाले जीवन में क्या है उसकी उपयोगिता, या आप ऐसे ही पढ़ाए जा रहे हैं, तो इसका भी एक अहम भूमिका होती है, निर्णयात्मक प्रक्रिया होती है मूल्यांकन। मूल्यांकन प्रक्रिया द्वारा अध्यापक विद्यार्थियों की बुद्धि लब्धि का मूल्यांकन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? आप ही बताएं। आपने जैसे बच्चे से पूछा कि बताइए एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक हजार मीटर होते हैं। या आपने पूछा कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, सौ सेंटीमीटर होते हैं। आपने कहा कि दो जोड़ तीन बराबर कितना होता है, या आपने दो गुने तीन बराबर कितना होता है। तो आप जब विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछते हैं तो वह किस रफ्तार से दे रहा, किस प्रकार से उसका डिस्कशन कर रहा है, तर्क वितर्क कर रहा है, उससे उसके बुद्धि लब्धि का भी क्या हो जाता है, मूल्यांकन हो जाता है। मूल्यांकन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया आपको पता ही है। इसमें प्रश्न हल, योग्यता, ज्ञान, कौशल और उनकी सीमाओं का भी ज्ञान प्राप्त हो जाता है। नहीं तो मूल्यांकन जो होते हैं भाषा शिक्षण में बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। देखिए, भाषा आकलन में एवं मूल्यांकन के कुछ बिंदु है, उसको देखिएगा। सबसे पहले जब हम प्राथमिक स्तर की बात करते हैं, तब जब विद्यार्थी भाषा सीखने की शुरुआत करता है तो उस स्तर पर हम सबसे पहले विद्यार्थी की प्रवाहिता की जांच करते हैं। प्रवाहिता मतलब क्या होता है? बच्चे जो बोल रहा है वह कितने आराम से बोल रहा है, बच्चे को कहीं कठिनाई तो नहीं हो रहा है, वह अपने विचारों को सही ढंग से या गलत ढंग से तो अलग चीज है, वह व्यक्त कर पाने में सहज है या नहीं। सबसे पहले हम प्रवाहिता पर बल देना चाहिए। बच्चे को सबसे पहले एक ऐसा माहौल तैयार करना चाहिए जिसमें बच्चा सहज हो, आसानी से अपने विचारों को दे सके, वह दिक्कतों का सामना न करे। इसके बाद हम उसके बोलने की शुद्धता पर बल देना चाहिए। जब आप बच्चे को भाषा सिखा रहे होते हैं और जब आकलन या मूल्यांकन कर रहे होते हैं तो बच्चा जिस समय वह आपका जवाब दे रहा होता है या बोल रहा होता है तो आपको उस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। शुद्ध बोले या अशुद्ध, आप बीच में मत टोके। सबसे पहले उसको अपना पूरा प्रवाह को निकालने दीजिए और उसके बाद अंत में बोलने की शुद्धता पर बल दीजिएगा। मूल्यांकन के तीन विधि है जनरली। लिखित परीक्षा, इसमें निबंधनात्मक या वस्तुनिष्ठ प्रश्न आते हैं। मौखिक परीक्षा जो कि आप पूछ कर ले लेते हैं, और प्रायोगिक परीक्षा जिसमें वाद विवाद या बहुत सारे डिस्कशन आते रहते हैं। नहीं तो ये तीन मूल्यांकन की विधियाँ होती हैं। तो ये था हिंदी का आकलन और मूल्यांकन संबंधित कुछ बातें जो आपने देखा। अगर आपको ये वीडियो सबसे अच्छा लगा है तो आप इस चैनल को नए व्यूअर्स है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन समय पर मिले। तो आज इतना ही रखते हैं, मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक बी इंजॉय, टेक केयर, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।